इलोंग सोलेनाइड के रिकरेंड पॉड्यूस मेगनेटिक फिल्ड इलोंग इट्स एक्सिस चलो एक सोलेनाइड बना लेते हैं ऐसे सांप की तरह ऐसे अच्छा वाला solenide है हमारा तो ये इसके axis पर magnetic field क्या होगा तो axis पर किसी भी instant जो magnetic field की expression है यहाँ बीच में जो magnetic field होती है वो होती है mu not i और इसके end पर यहाँ पर जो magnetic field होती है वो होती है mu not ni divided by 2 magnetic field पर और general distance में magnetic field आप पढ़े होगे यहाँ पर अगर यह solenide इस end पर यह एंगल alpha beta है तो उसका दूसरा वीडियो मेरा देख लेना तो magnetic field में समझाया हूं mu not ni by 2 sin alpha plus sin beta के equal होता है अब यहाँ करना क्या है चलो उसकी तो में जरूर नहीं है हमें center पर एक्सिस पर देख लेते हैं क्या होता है कहता है magnetic field भी along axis पहले से थी अब इसमें हमें number of turns per unit length if the current is double number of turns per centimeter half मतलब यहन जो है number of turns क्या है per unit length है मेरे भाई तो number of turns per unit length mu not और number of turns per unit length अगर आधा कर दूं और current को two times कर दूं तो magnetic field तो वही आ जाएगा भाई है mu not n i आजाएगी कोई change नहीं आएगा बीच में axis पर इंड पर भी रहेगा तो इंड पर भी magnetic field b is equal to mu not by half है और यह number of turns आधा हो गया current two times हो गया मतलब mu not n i और by two आगया मतलब कहीं कोई change नहीं आ रहा है तो मैं इंड फिल्ट वी एक्सी पर भोगा